में आप सभी का स्वागत है। cbse class twelfth का रिजल्ट आ चुका है। अगर अभी तक आपने रिजल्ट चेक नहीं किया तो आप जाकर cbse की वेबसाइट से और डिजी लॉकर से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। पिछली बार की तुलना में इस बार का रिजल्ट ख़राब रहा है। 87 पॉइंट कुछ समथिंग जो परसेंट जो है इस बार छात्र पास हुए हैं। लड़कियों का परसेंटेज लड़कों से ज़्यादा बेहतर है। लड़कियां जो 90 प्रतिशत के आसपास पास हुए, लड़के जो चौरासी प्रतिशत के आसपास पास हुए हैं। और क्लास टेंथ का रिजल्ट भी कभी भी आ सकता है क्योंकि डिजी लॉकर पर जो है कमिंग सून का जो बैनर आ चुका है। तो क्लास टेंथ वाले बच्चे भी ज़्यादा टेंस ना लें, उनका रिजल्ट आज कभी भी या कल तो हंड्रेड परसेंट आ ही जाएगा। तो ऐसे में क्लास ट्वेल्थ के वो सभी छात्र जिनका रिजल्ट सही नहीं रहा है और बहुत सारे छात्रों को लगातार मैसेज आ रहा है कि सर हमने जो पेपर दिया था उसके अनुरूप या उसके अकॉर्डिंग हमें नंबर नहीं मिले हैं, नंबर बहुत ज़्यादा काट लिए गए हैं। बहुत सारे छात्रों का कहना था कि हमने जितना एक्सेप्ट किया था और जितना अच्छा एग्ज़ाम दिया था उस हिसाब से हमें नंबर नहीं दिए गए, तो अब हमें क्या करना है। इसके साथ साथ बहुत सारे छात्रों को ये भी सवाल है कि सर हमारे रिजल्ट में जो है फोर एक्स लिखा आ रहा है, ठीक है, ट्रिपल एक्स लिखा हुआ आ रहा है, तो उसका क्या मतलब हो। तो सारी चीज़ें भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं उन छात्रों की बात कर रहा हूँ जो छात्र कह रहे हैं कि सर हमने पेपर तो बहुत अच्छा दिया था बट रिजल्ट उस पेपर के अनुरूप नहीं आ रहा है, नंबर कट गए। तो आपके सामने विकल्प है री एवोल्यूशन का। जी हाँ दोस्तों, दोबारा से कॉपी आप चेक करवा सकते हैं, ठीक है। कितना फीस लगेगी, लास्ट डेट क्या होगी, कब अप्लाई कर सकते हो, वो सारी डिटेल मैं आपको पूरी तरीके से एक मास्टर वीडियो में बताऊंगा। और शाम तक cbse भी इसको लेकर जो कंप्लीट डिटेल जारी कर देगी, तो आप निश्चिंत रहिए। अगर आपने पेपर अच्छा किया तो डेफिनेटली आपका नंबर बढ़ेगा, सौ प्रतिशत बढ़ेगा। पिछली बार ही बढ़ा था, ठीक है। बहुत सारे छात्रों जिन्होंने रिवोल्यूशन के लिए अप्लाई किया था और उनके पेपर अच्छा किया था। अगर आप अपने पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट है कि हमने पेपर अच्छा किया है और आपका रिजल्ट उस पेपर के अनुरूप नहीं आया जैसा आपने किया, तो आप री एवोल्यूशन के लिए हंड्रेड परसेंट डालिए और आपका नंबर हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा ही बढ़ेगा। वो छात्र जिनके रिजल्ट में फोर एक्स ट्रिपल एक्स, ठीक है, वे डब्ल्यू एल लिखा हुआ आ रहा है, वेटिंग लिखा आ रहा है, एल लिखा हुआ आ रहा है, तो वो आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे छात्र जो है थ्योरी में पास है, ठीक है, प्रैक्टिकल में उनके नंबर नहीं मिले हुए, तो इस वजह से इसमें ऐसा कुछ लिखा हुआ आ रहा है। तो फोर एक्स ट्रिपल एक्स वाले छात्रों के लिए भी कंप्लीट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे करना है, क्या नहीं करना है और कब अप्लाई करना है, जिससे आपका रिजल्ट पूरी तरह से पास वाला आ जाए। तो अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे छात्र जो है पैनिक हो रहे थे कि सर हम क्या करें क्योंकि हमारा नंबर कम है, फोर एक्स आ रहा है, ठीक है। प्राइवेट वाले बच्चों को भी लगातार मैसेज आ रहा है कि सर हमारे रिजल्ट दिखाई नहीं दे रहा, तो आप सभी के रिजल्ट भी आप अपने व्यक्तिगत परीक्षार्थी के पोर्टल पर जाकर चेक कर सकते हैं या cbse की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप चेक कर सकते हैं, आपका रिजल्ट वहाँ पर दिख जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।